दोस्तो ब्रह्मांड का आकार अंडाकार है जहां दोस्तो ब्रह्मांड से पहले कुछ भी नहीं था और कहा जाता है कि करीब तीरे अरव साल पहले ब्रह्मांड अस्तिर्तों में आया और पौराणिक मन्यताव के अनसार ब्रह्मांड में अचानक कोई धमाका हुआ और से पहले यह जानते हैं कि ब्रह्मांड किसे कहते हैं दोस्तों द्रव्य और उर्जा के सम्मिलित रूप को ब्रह्मांड कहा जाता है next big bang theory जो के ब्रह्मांड के बारे में सबसे विश्व सनी ठ्योरी है फिक बेंग ठ्योरी के इन टुकड़ों के बाद से ही अंत्रिच और आकास गंगा अस्तित्व में आई और इसी रचना में ही हाइडरोजन इलियम जैसे अडूओं का निरमड हुआ नेक्स्ट जैसे जैसे ब्रह्मांड का आकर बढ़ता गया वैसे वैसे तापमान और घनत तो कम हुआ और इसी की वज़े से गुरूत्व करसरण वन विद्धुत्चमकिय वन और अन्य बलों का उत्सरजन हुआ और दोस्तों इसी के बाद ही हमारा एक सौर मंडल बना नेक्स्ट ब्रह्मांड का विश्तार लगातार होता रहता है जिससे तारों और ग्रहों के बनने की प्रक्रिया भी लगातार चलती रहती है नेक्स्ट ब्रह्मांड में अव तक 19 अरव आकास गंगा होने का अनमान है और सभी आकास गंगा एक दूसरे से दूर अटती जा रही है मिलकी वे आकास गंगा में हमारी प्रतिवी और सूरे मौझूद है नेक्स्ट मिलकी वे में लगवग सो अरव तारे हैं और हर तारे की चमक दूरी और गती अलग अलग है वही आकास गंगा ब्रह्माण की परिक्रमा करती रहती है नेक्स्ट और यह नेबूला हमारी आकास गंगा के सबसे सीतल और चमकीले तारों का समूह है नेट्स्ट सूर्य इस ब्रह्मान का चक्कर लगवग 26,000 वर्सों में पूरा दरता है जबकि अपनी धोरी पर सूर्य एक महिने में एक चक्कर लगा लिता है और अगर आपने अब वीडियो को पूरा देख लिया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो ताके ऐसे ही युनिवर्स से जड़े नएन इफेक्ट्स आपको सबसे पहले मिलते रहें धन्यवाद